हाय दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, मैं आपके साथ बिजली निगम की एक जो सरचार्ज माफ़ी वाली स्कीम है वो डिस्कस करने जा रहा हूँ। जो डिपार्टमेंट में जो पीछे सरचार्ज माफ़ी की जो स्कीम लागू हुई थी उसको अब आगे बढ़ा दिया गया है। अब 31मार्च तक सरचार्ज माफ़ी स्कीम बिजली बोर्ड में लागू है। यूएच उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम और दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम दोनों जगह पे 31मार्च 2023 तक सरचार्ज माफ़ी स्कीम लागू है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि पिछली बार जब ये सरचार्ज स्कीम लागू हुई थी उसमें बहुत से जो हमारे बिजली बोर्ड के उपभोक्ता हैं उन्होंने इसका बेनिफिट उठाया था और स्कीम ख़त्म होने के बाद भी बहुत सारे उपभोक्ता आए थे जो इस स्कीम का बेनिफिट उठाने के लिए आए थे, लेकिन उस समय डेट जा चुकी थी। और अब डिपार्टमेंट ने उपभोक्ताओं को दोबारा से ये मौका दिया है कि वो अपनी जो बकाया राशि है या उनके जो बिलों का सरचार्ज वगैरह है वो माफ़ हो जाएगा। और इसके लिए उन्होंने किस सिस्टम भी लागू किया है कि एकदम उपभोक्ताओं के ऊपर ज़्यादा बोझ ना पड़े और वो किस्तों में पेमेंट डिपार्टमेंट में पे कर सकें। तो दोस्तों, अब उसकी डेट 31मार्च है और ये डेट भी ना चली जाए, इसलिए मैं ये वीडियो आपके पास डाल रहा हूँ। इस वीडियो के थ्रू आपको पता चल जाए कि 31मार्च लास्ट डेट है बिजली बोर्ड उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम और दक्षिण हरियाणा वितरण निगम के अंदर सरचार्ज माफ़ी वाली। तो दोस्तों, आप सभी इस डेट से पहले जिस भी उपभोक्ताओं का सरचार्ज से रिलेटेड है या उनका मीटर फटा हुआ है या कोई भी बिलिंग से रिलेटेड जो भी सरचार्ज समस्याएं हैं उसके लिए अपनी कृपया करके अपनी एप्लीकेशन दें और अपने बिल को ठीक कराएं। और जो कि आप किस्तों में भर सकते हो तो आपके ऊपर एकदम ज़्यादा बर्डन भी नहीं आएगा, आप आसानी से उसको भर पा भर पाओगे। अच्छा, जिन उपभोक्ताओं का मीटर साइड से फटा हुआ है डिफ़ॉल्टिंग अमाउंट के ऊपर, वो अपने बिलों को ठीक करवा के और सरचार्ज स्कीम के अनुसार वो अपनी किस्तें बंधवा सकते हैं और फर्स्ट किस्त के बाद उनका मीटर भी लग सकता है। तो दोस्तों, आप ये डेट न जाने दें और 31मार्च से पहले किसी भी उपभोक्ता का सरचार्ज से रिलेटेड या मीटर फटा हुआ है उसकी एप्लीकेशन दे के अपना बिल ठीक कराएं और समय पर इस स्कीम का फ़ायदा उठाएं, क्योंकि डिपार्टमेंट ने ये जो मौका दिया हो सकता है दोबारा आपको ना मिले। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस बेनिफिट को उठाएं और।